नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। आज हम बनाने जा रहे हैं प्याज का अचार, जो सिर्फ 2 मिनट में बनता है। इसे बनाने के लिए ना ही हमें धूप चाहिए, ना ही हम गैस का इस्तेमाल करेंगे। इसे हम 12 महीनों में कभी भी बना सकते हैं। बारिश हो, सर्दी हो या गर्मी, कोई भी मौसम में बड़ी आसानी से बनाया जा सकता है। तो चलिए हम बनाते हैं हमारा इंस्टेंट प्याज का अचार। ये देखिए, ये हमने 2 छिले हुए प्याज लिए हैं। अब इसको हम इस तरह काटेंगे। इसको हम लंबे लंबे ही काटेंगे, ना ज़्यादा बारीक ना ज़्यादा मोटा, इस तरह से। और ये जो अचार है इसको हम हमेशा इंस्टेंट ही बनाते हैं, इसको स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है। जब इच्छा हो आपकी तभी आप इसको बना के खा सकते हैं। ये अचार हम चपाती के साथ, पराठे के साथ, भाखरी के साथ, खाखरा के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए, इस तरह से हम प्याज को काटेंगे। ये हमारे प्याज कट गए हैं। अब हम कटे हुए प्याज को एक बोल में डालेंगे। ये देखिए हमारे कटे हुए प्याज हैं। ये हमने सौंफ ली है, ये कलौंजी है, ये लाल मिर्च पाउडर है, ये तेल है, ये नमक है और ये नींबू का रस है। अब हमारे कटे हुए प्याज में 1 चम्मच हम सौंफ डालेंगे, जो हमने हल्का सा कूट लिया था। 1 चम्मच कलौंजी लेंगे, जिसे काला जीरा भी कहते हैं। अब हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लेंगे, आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक लेंगे। अब हम आधा चम्मच नींबू का रस लेंगे। अब इसमें हम 2 चम्मच तेल डालेंगे, कुकिंग ऑयल। इसमें कच्चा ही डालेंगे हम। फिर इस तरह हम इसको मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को। ये देखिए थोड़े से प्याज ड्राई लग रहे हैं मुझे, तो चलिए 1 चम्मच तेल और ले लेते हैं हम इसमें। अभी देखिए इस तरह मिक्स कर लेंगे। देखिए अब एकदम परफेक्ट लग रहे हैं, कलर भी बहुत ही सुंदर आया है इसका और खुशबू भी इसकी बहुत ही अच्छी आ रही है। अब ये देखिए हमारा प्याज का इंस्टेंट अचार बिल्कुल तैयार है। अब बस आपके खाने की देर है।